अच्छानक में महान आजा और कुछ समझ में नाए तो जटपड बनाएगे ये अंडे और आलू की मसालेदार टिस्ट जिसके आगे प्रियानी भी फील है सलाम आलेकुम दोस्तों आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ अंडे और आलू की मसालेदार करी तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा लाइक कीजेगा इसमें डालेंगे आधा चम्मस हल्दी का पॉडर आधा चम्माई मिर्चे पॉडर और थोड़ा सनमक और इसे अच्छे से मिला लेंगे कि मारे पूरे अंडो पर यह मसाला लग जाए यह अंडो का मसाला लग जाए इससे अंडो का कलर बहुत अच्छा आता है अब हम इसे निकाल लेंगे इसे में डालेंगे यह आलू कटे वे अच्छे से निकाल लेंगे एक कडाई में मैंने तील गरम किया इसमें डालेंगे अंडे यह आलू देखें कि अंडे गूल्डन हो चुके हैं और यह आलू भी हमारे अच्छे से हो चुके हैं तो अब हम इसे निकाल लेंगे अब इसे तेल में डालेंगे माता चम्माच कुट जीरा पाच काली मिर्चे प्यास यह एक बड़ी प्यास मैंने ली थी इसमें डालेंगे तो चम्मच अधरक लेसन का पेस्ट आप गिसी हुई अधरक लेसन भी डाल सकते हैं यह चार हरी मिर्चे हैं जिसको मैंने बीच से दो कर लिया तो वो इसमें डाल देंगे आप हरी मिर्चे काटके भी जाल सकती हैं लेकिन वो बच्चों के निकालने में बड़ी परिशानी होती है बच्चों के मोमच चली जाती है तो बहुत तीका लगता है उन्हें तो इसलिए आप बड़ी बड़ी मिर्चे डालिए ज़ादा सही रहेगा पास मिर्च पकाने के बाद हमने इसमें डाल ले आदा चमप, अलड यहलो कर दीज़ेगा आदा चमप, और आदा चमप, धनिया पोड़र नमक, 6 दन्यू सार लेकिन डालते टेम यह भी धियान रख अंडो में भी नमक डाला था अब इसको फाज मिन धीमियाज पर पकाएंगे मसालो को अब इसमें डालेंगे दो बड़े टीमाटर ते जिसको मैंने पीस लिया था वो इसमें डाल देंगे आप चाहे तो टिमाटर को महिन महिन काटके भी इसमें डाल सकती है अब आम इसे ढख कर 10 मिनट के लिए पकाएंगे देखे 10 मिनट हो चुकी है मसाला भून चुका है अच्छे से मसाले से तेल अलग होने लगा है अब इसमें डालेंगे 2 चमज भूनावा बेसन अब आप चाहे तो बेसन डालेंगे मन ना करें तो ना डालिए लेकिन बेसन डालने से एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता इसमें इसमें पानी डालेंगे इसमें डाल देंगी एक गरम मसाल आदा चमज और हरधनीआ अब इसे पाँ मिन ड्राण के लिए ठाख देंगे? देखिए पाच मियाट हो चुकिए अब हम इसे खोड़ते हैं यह देखिए कितनी अच्छी बनी है और कितनी अच्छी लग रही है ना चलिए हम इसे निकाल के दिखाते हैं देखिए रेटी है हमारी गर्मा गराम आलू और अंडे की मसाले दार करी और यह छोटी वाली जरीने अपने लिए निकलवाई है तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा